ठीक है, तो आज का मारा टॉपिक है, कोहर्ट स्टडी, तो सबसे पहले चीज जो हमको कोहर्ट स्टडी में पता होना चाहिए कि भाई, कोश्चन्स क्या आते हैं, तो कोहर्ट स्टडी याद रखना कि इस पे लॉंग कोश्चन भी आता है, शॉर्ट नोट भी आता है, in fact इस पे MCQs बहुत सारे आते हैं, तो हम देखेंगे कि कोहर्ट स्टडी क्या होती है, प्लस हम इसको देखेंगे कि भाई, कैसे रेट्रोस्पेक्टिव कोहर्ट स्टडी जो है, वो केस कंट्रोल स्टडी से अलग है, सबसे इंपॉटन चीज जिस पे 50 बार सवाल आए मेरे को, कि सारे अलग कैसे है, ये समझा दो, बहुत सिंपल है, अभी हम समझेंगे, कोहर्ट स्टडी का अलग-अलग नाम है, ये क्या होते है, पहले हम पढ़ते हैं, उसके बाद वापस इसको आएंगे, कोहर्ट स्टडी का में फीचर क्या होता है, भाई साहब, कोहर्ट स्टडी का म आप एक study करोगे, cohort, cohort मतलब आपने एक group decide कर लिया जिस पे आप एक study करने वाले हो, सबसे पहला point आपको याद रखना है किसी cohort study का, cohort आपको identify करनी है, जिसमें आप आगे जाके देखोगे कि उनमें disease develop होती है कि नहीं, इसका कहने का क्या मतलब है, कि आगे disease develop होती है कि नहीं से नहीं होती है, ठीक है, तो सबसे पहले चीज़ कि आप जब शुरुआत करते हो, तो आपने एक cohort ले लिया, फिर आप समय से आगे जाते हो, आप उन लोगों को observe करते हो, समय से आगे जाके, और उनका follow up करते हो, और ये देखते हो, कि उनमें से कितने लोग हैं, जो exposed होंगे और कितने लोग हैं, जो exposed नहीं होंगे, और उसके बाद आप और आगे जाते हो, और follow करते हो, फिर देखते हो, किनको disease होगी, और किनको disease नहीं होगी, non-exposed में से भी किसको disease होगी, किसको disease नहीं होगी, ये simple सी step है cohort study की, कि आप शुरुआत करते हो, शुरुआत में आप एक cohort ले लेते हो, फिर cohort क्या होते हैं, cohort में disease नहीं होती है, फिर आप उस cohort में समय से आगे जाते हो, और देखते हो, कि किसको exposure हुआ, किसको exposure नहीं हुआ, for example, अगर हम smoking और lung cancer में एक association निकालने के लिए study कर रहे हैं, cohort study, तो हम कहेंगे, कि हमने एक cohort से लिट किया, for example, मैंने कहा कि मैंने 2016 batch के सारे undergraduates को पे एक study कर रहा हूँ, तो 2016 batch के undergraduates पे मैं एक study कर रहा हूँ, कि smoking से lung cancer होता है, कि नहीं, तो ये 2016 batch क्या हो गया मेरा, cohort हो गया, एक group of people मैंने ले लिया, फिर मैं समय से आगे गया, फिर मैंने देखा, यही जो 16 batch है, ये भाई, डॉक्टर डॉक्टर ब तो किसी ने smoking, किसने smoking शुरू कर दी, और किसने smoking अभी तक शुरू नहीं किये, भाई, PGEG कर रहा है, cigarette cigarette पी रहा है, फिर आगे जाके, आगे एकदम HOD, HOD बन गया, वो life 50s में पहुंच गया, उस पे मैंने देखा कि भाई, इस में से कितने ऐसे smoker थे, जिनको lung cancer हुआ, और कितने ऐसे smokers थे, जिनको जिन्दगी बर cigarette पीने के बाद भी lung cancer नहीं हुआ, ऐसे ही, यही 2016 में, for example, कई ऐसे होंगे, जो PGEG में भी पहुंच गए, उसके बाद भी smoking, smoking शुरू नहीं कि, वो लोगों में आगे जाके, ऐसे कितने non-smokers हैं, जिनको lung cancer हुआ, और ऐसे कितने non smokers हैं, जिनको lung cancer नहीं हुआ, इससे कुछ याद आ रहा है, यह smoking नहीं करता था, फिर भी lung cancer हो गया, इसका example, मुन्ना भाई, MBS में जिमी शेर गिर, वो भाई ने जिन्दगी में कुछ नहीं किया था, उसके बाद भी भाई को cancer हो गया था, तो यह उसी का example है, कि जिन्दग सेकंड चीज हम follow up कर रहे हैं, हम समय से समय की दिशा में जा रहे हैं, यह हमारी study का direction है, यह देखो direction of inquiry है, direction of study हमारा यह है, और समय का direction भी यही है, यह क्या है, यह present है, for example, यह 2020 है, यह आ जाएगा, for example, 2030 आ जाएगा, यह for example, 2050 हो जाएगा, तो समय से आगे जाते जा रहे है हम that is हम follow up करते जा रहे हैं और over a period of time यहां पर लिखा भी हुए over a period of time मतलब समय से आगे जा रहे हैं और एक peculiar point लिखा है cause to effect हमारा cause क्या था हमारा cause था smoking और हमारा effect क्या है lung cancer तो हम smoking से lung cancer की तरफ जा रहे हैं तो lung cancer का cause क्या है smoking तो यह हमारा है cause और smoking की उसकी वज़े सो उसके effect के तौर पर क्या हो गया lung cancer हो गया cause to effect that is lung cancer तो इसके पीछे वाली slide में चलते हैं prospective study का मतलब क्या होता है prospective study का मतलब भी वह होता है आगे की तरफ जा रहे हैं incidence study का मतलब क्या हो रहा है समय से आगे जाते जाएंगे तो हमको क्या होगा समय से आगे जाते जाएंगे तो हमको दिन बादिन new cases मिलते जाएंगे तो नए case जो मिलते हैं उसको क्या कहते हैं incidence, prevalence क्या होता है new plus old तो इसलिए इसको incidence study कहते हैं क्योंकि नई cases हमारे सामने आते जाते हैं forward looking study क्यों बोलते हैं क्योंकि समय से आगे जा रहे हमने आज हमने present में study की शुरुवात की और future की तरफ जा रहे हैं इसलिए forward looking cause to effect study क्यों कहते हैं क्योंकि हमने देखा ये है हमारा cause smoking ये exposure और ये है हमारा effect disease ये length answer तो cause से effect की तरफ जा रहे हैं या फिर वह ये exposure से outcome की तरफ जा रहे हैं जो किया है exposure से outcome की तरफ exposure से disease की तरफ outcome is disease इसलिए इसको कहते हैं exposure to outcome study या risk factor to disease risk factor क्या होता है risk factor भाई किसी कोई बीमारी होने के लिए risk factor को expose होना सरुरी होता है तो risk factor से disease की तरफ जा रहे हैं इसलिए risk factor to disease या फिर सबसे आखरी में जो हमने कहा ही था कि भाई इसमें सबसे important चीज़ कहा है follow up करना follow up हम करते हैं तो वही हम यहां पे कर रहे थे कि follow up कर रहे हैं हम समय से आगे जा रहे है follow up study इसलिए इसको कहते हैं तो समझ गए इसके अलग-अलग नाम अब यह याद रखना है यह वाईवा के लिए बहुत important है इन चीजों के मतलब क्या होते है तो इनके मतलब आपको वाईवा में पूछे जाते हैं तो इनके नाम इनके मतलब के साथ आपको पता होने ही चाहिए ठीक जितने भी नए students हैं उनको मैं बता दू जितने भी underline part है मेरे notes में वो सारे MCQs हैं जो पूछे जाते हैं और अभी तक पूछे गए हैं various PG entrance exam में तो यह हमको याद रखना है कि यह हमको question आए हम वापस इसपाएंगे जब review करेंगे फिर से इस topic को अब हम देखते हैं कितने types की prospective study होती है एक तो sorry cohort study होती है एक तो simple prospective cohort study होती है कि हमने population लिए उसमें समय से आगे गए और उसके बाद देखा यही जो आपको यह दिख रही है that is actually यही रहेगी cohort तो ऐसी रहेगी बगर यहाँ पे आपको याद रखना है यह है present यह है future और यह और भी आगे वाला future that is prospective cohort की आज हमने शुरुआत की और समय से आगे गए वही यहाँ पे लिखा हुआ है कि अभी तक outcome नहीं हुआ है यानि कि disease अभी नहीं हुई है study की शुरुआत में वही हमने जो कहा था study की शुरुआत में population में कोई disease नहीं होती है सिर्फ exposure हुआ है कोई की cigarette पीना भाई नोगों ने शुरू कर दिया है और हम समय से आगे जाते हैं और देखते हैं किस में disease डेवलप हुई मतलब exposed और non exposed में से किन-किन लोगों में disease डेवलप हुई किन-किन लोगों में disease डेवलप नहीं है simple इसी को कहते हैं prospective cohort या concurrent cohort या current cohort जो हमने यहाँ पे देखा था कि हमने आज शुरूआत की population से जिन में कोई disease नहीं है फिर हम समय से आगे गए हमने follow-up किया हमने देखा किस कौन smoking करता था कौन smoking नहीं करता था जो smoking करता था उनमें से किसको lung cancer हुआ किसको lung cancer नहीं हुआ जो smoking नहीं करता था उनमें से कितनों को lung cancer हुआ याने कि वो जिमी शेल कितने थे और कितनों को lung cancer नहीं हुआ that is हमारा simple सा prospective cohort इसमें कोई परेशानी नहीं है यहाँ पे यह याद रखना present में शुरुआत की future में गए और फिर super future में चले गए मतलब वो जो Barry Allen है अपना flash वो उसके जैसे super future में चले गए तो यह हो गया आपका prospective cohort study बहुत simple है इसके example के तोर पे हम याद रखने के लिए नाम याद रख सकते है at least कि भाई है Framingham Heart Study जो थी Framingham Heart Study यह prospective cohort study थी in fact Framingham cohort study पे अलग से सवाल आता है इसलिए अपने notes में भी और अभी discuss भी करेंगे क्या थी इसको हम आगे देखिए अब फस्ते हैं Retrospective cohort और Combined Retrospective Prospective cohort study और इसमें ना लोगों की ऐसी की तैसी हो जाती है Sir Retrospective cohort तो Case Control Study है Retrospective Prospective cohort study तो हमारा भेजा का गए कुछ समझ नहीं आ रहा बहुत simple है मैं समझाता हूँ बहुत ही simple है पहले शुरुबात करते है Retrospective cohort study समझ लेना Retrospective cohort study का मतलब क्या होता है Simple भाशा में समझ लेना देखो Retrospective cohort study का मतलब है यहाँ पे Present यह हमारा Present है यह हमारा Past है और यह हमारा Future है ठीक है Present, Past और Future अब मैंने क्या किया मैंने 2016 बैच कुनी अभी Internship PG PG कर रहे होंगे 2010, 2011, 2012 2012 बैच पे study की 2012 बैच पे मैंने study करने की सोची 2012 बैच पे ठीक है अब क्या करूंगा मैं समय से पीछे जाओंगा Time Machine में बैच के नहीं सिर्फ जाके उनसे पूछूंगा कि 2012 बैच को मैंने पूछा कि भाई जब तुम UG में थे तब से शुरुवात करते हैं study की मैं अभी study शुरुवात नहीं है समय से पीछे 2012 यहां पे है मैंने उनसे history लेना शुरू की भाई 2012 में जब तुम्हारा admission हुआ था तब से अपन बाते करते हैं बोले ठीक है अज़र करते हैं अब study की शुरुवात हुई है ठीक है यहां से study की शुरुवात हुई है यहां पे study शुरु नहीं हुई है समय के पीछे ले जा गया उनको अपने यादों के ज़रोकों में ले गया और बोला अब शुरुवात करते हैं फिर मैंने उनको यादों के तौर पे पूछा भाई 2012 में अब यह बताओ भाई कि तुम जैसे जैसे आगे गए तुमने cigarette पीनी कप शुरू की तो फिर जैसे जैसे आगे गए 2012 बैच हमें बताता रहा कि उनमें से कुछ लोगों ने smoking शुरू कर दी और कुछ लोगों ने smoking शुरू नहीं की तो हमने 2012 में गए और 2012 में उनसे पूछा 2012 में हमने स्टडी की शुरूआत की direction of inquiry हमारा यह है कि अब बताओ 2000 कुछ ने बोला कि सार हमने तो 2013 से second year में आई नहीं की चार सब्जेक्ट देखके ही हमको हमको cigarette रही थी कुछ ने बोला सार हमना 2016 में जब final year में थे तब शुरूआत की कुछ ने बोला सार हम PG जब कर रहे थे 2019 में जब PG के तियारी कर रहे थे तब शुरूआत की smoking की तो सब ने बताया अपनी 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 तो हमने आज की date में आ गए 2020 तक और हमको यह मिल गया कौन कौन है जो smoking करते हैं आज की date में और कौन कौन हैं जो smoking नहीं करते हैं 2000 सुरी इसको बहुत सार वो हो गया है यहां से शुरूआत करता हूँ हमने 2012 बारा बैच से शुरूआत की कि 2012 बारा बैच बताओ तुम कब कब सिगरेट पीटे थे यह लोग आ गया है यह अभी है 2020 ठीक है जब 2014 आया था तब हमने सिगरेट पीटे शुरू कर दी थे कि फाइनल यह आ गया अब तो सिगरेट पीटे पड़ेगी वरना पास नहीं हो पाएंगे 2014 में कुछ लोगों ने smoking शुरू कर दी थी और कई लोग ऐसे थे 2014 आते आते भी smoking नहीं की थी फिर 2020 आते आते इन में से कईयों को lung cancer हो गया कईयों को lung cancer नहीं हुआ जो non-smokers थे उसमें से भी कुछ jimmy sharegle बन गया है 2020 आते आते कि lung cancer हो गया lung cancer नहीं हुआ अब इसको retrospective go heart क्यों कहा हमने 2020 में present है यह हमने study कहा शुरू की हम समय से पीछे गए start किया study को अब यहां से हमने आगे आए 2014 तक 2014 तक आते आते कई लोग थे जो smoking करने लगे थे कई लोग थे जो smoking नहीं करते थे फिर 2020 आते आते कई लोगों को lung cancer हो गया था कई लोगों को lung cancer नहीं हुआ था अब मुझे बताओ हमारा study का direction क्या है यह हम सिर्फ यादों के जरोकों में ले गए थे यहां study नहीं study यहां शुरुआत हुई तो study का direction है ऐसा time का direction भी यही है यह सबसे पहली pre request है cohort की कि जो time का direction होता है जो time का direction होता है वही हमारी study का direction होता है इसलिए इसको बोलते है cohort study जो time का direction है वही study का direction है cohort study में अब यह कैसे different होती है case control study से यह मैं समझाता हूँ क्योंकि यही सब को पता करना है पहले हम करते हैं cohort study को यह हमारा present है यह हमारा past है ठीक है हम बताते है cohort study जो हमने शुरुआत की हम समय से पीछे गए और यहां पे हमने एक cohort select किया 2012 में उसके बाद हम समय से आगे आए 2014 तक आगे हमने देखा उन में से कुछ smoking करते थे कुछ smoking नहीं करते थे जो smoking करते थे उन में से कुछ को lung cancer हुआ कुछ को lung cancer नहीं हुआ यह कुछ को lung cancer नहीं हुआ यह कुण से study है study की शुरुआत यहां हुई start हुआ समय से आगे आए हम 2014 में देखा कौन smoking करता है नहीं करता है याने की exposure हमने चेक कर लिया कि 12-14 तक हमने exposure वगरा चेक कर लिया फिर हम समय से आगे आए और हमने exposure हो गया तो तो हमने outcome देख लिया या disease देख लिया कि किसको lung cancer हुआ किसको नहीं हुआ इसमें क्या हो रहा है हमारा time का direction ऐसा है और हमारी study का direction भी देखो ऐसा है यह हमारी study का direction है और time का direction तो यही है यह हमारी retrospective cohort कि समय से पीछे जाके फिर अभी तक आए retrospective cohort past में गए past से present में आए अभी यह case control study से कैसे अलग है बहुत सारी चीजों में देखो यहाँ पे हम follow up कर रहे है मनला हमने अभी तक इसको follow किया और समय की direction में ही हमारी study का direction और हमारे समय का direction दोनों एक ही दिशा में case control study क्या होती है case control study में हमने यहाँ पे एक population select की हमने 2020 में एक population select की वहाँ हमने 2012 में select की तियाद रखना इस population में से हमने देखा कि कितनों को lung cancer है कितनों को lung cancer नहीं है यह हमारे क्या हो गए? यह हमारे हो गए cases और यह हमारे क्या हो गए? यह हमारे हो गए control अब जिनको lung cancer था उनसे भी हमने history ली कि भाईया यह बताओ कौन smoking करता था? कौन smoking नहीं करता था? जिनको lung cancer नहीं था? उनसे भी हमने पूछा कौन smoking करता था? और कॉन स्मोकिंग नहीं करता था तो हमने क्या किया फर एक्जामपल यहां पे इनने बोला कि यह 2012 से ही स्मोकिंग करना शुरू कर दिया था हमारा स्टडी का डायरेक्शन क्या है 2020 है इन्होंने 2012 तक की हिस्ट्री दी उनमें से कई लोग स्मोकिंग करते थे कई लोग नहीं करते थे कई लोग स्मोकिंग जो डिजीज थे जिनको लंक एंसर था उन वो लोग 2012 में करते थे 2012 में नहीं करते थे जिनको लंक एंसर नहीं था उनमें से कई लोग थे जो 2012 में स्मोकिंग करते थे और जो 2012 में स्मोकिंग नहीं करते थे इसमें हमारा study का direction क्या है हमने population यहां पे select की हमारी study स्टार्ट हो गई हम समय से पीछे जा रहे हैं 2012 तक उसमें हमने पूछा उसमें से यहां पे इनने बोला कि भाईया 2014 में कई लोगों को lung cancer हो गया था तो समय से पीछे गए 2014 में कई लोग हम पीछे गए 2014 भी बीच में आया था और 2012 भी आया हमने क्या किया study शुरुआत की 2020 में समय से पीछे गए 2012 तक इसमें हमने देखा किन-किन लोग smoking शुरू कर चुकते किन-किन लोगों ने smoking शुरू नहीं किती अब हमारे पास है study का direction क्या ह study का direction है ऐसा 2020 में हमाई पास lung cancer वाले भी थे lung cancer वाले नहीं थे और फिर हम समय से पीछे गए 2012 में smokers थे smokers नहीं थे lung cancer जिनको नहीं थे उनमें भी smokers थे smokers नहीं थे study का direction ऐसा है जबकि time का direction हमारा ऐसा है तो study का direction कैसा है इस तरफ time का direction इस तरफ है तो आप case control study की pre-request study और time का direction opposite होता है cohort study की pre-request study और time का direction एक side होता है समझ गए फिर से बताता हूं retrospective cohort study में हम समय से पीछे गए और वहाँ पे हमने एक cohort select किया cohort select जब हमने किया तब क्या इन लोगों को बिमारी थी नहीं 2012 में कोई बिमारी नहीं थी यादे हमने cohort में पढ़े ही था कि शुरुआत में study में कोई बिमारी नहीं होती है फिर 2012 से ये लोग आगे आए आगे आए 2014 में कई लोग smoking किये कई लोग smoking नहीं किये फिर 2014 से आगे आते आते, smokers में से भी कई लोगों को लगा cancer हुआ जो अन्ञ cancer नहीं हुआ ही 2020 आते, आते आते, study की शुरुवात हुई 2012 में, आगे चलते गए 2014 आया, 2020 यह हमारा study का direction और time का direction भी यह है, that is retrospective को, retrospective क्यों, शुरुवात हमने समय के पीछे जाके की, इसलिए retrospective, और cohort क्यों, पहली चीज हमने cohort select किया, दूसरी चीज, जब हमने cohort select किया, तब उनको कोई बीमारी नह ही थी, तीसरी चीज हमने follow up किया, उनका समय से आगे आये, और आज तक पहुचे, retrospective cohort, case control में क्या हुआ, case control की pre-request ही, जब हमने study की शुरुवात की थी, तभी हमारे पास cases और control दोनों थे, यानि कि तभी हमारे पास disease हो चुकी थी, जब हमने study की शुरुवात की, तो disease हो च direction यह है, बताओ तुम में कब smoking शुरू की थी, कुछ ने बोला 2015 में की थी, किसने बोला 2014 में की होगी, तो study का direction ऐसा है, और time का direction ऐसा है, ठीक, यह था difference हमारा, case control study और retrospective cohort study में, यह याद रखना, retrospective cohort study में, हम समय से पीछे जाते हैं, एक population select करते हैं, उसके बाद आगे आते ह बीच में कोई smoking करने exposure होता है, किसी को exposure नहीं होता है, फिर हम present आते हैं, यहाँ पर हमारा present है, यहाँ पर हमारा past है, present में अभी lung cancer हो गया, lung cancer नहीं हुआ, non smokers में भी lung cancer हो गया, lung cancer नहीं हुआ यह बहुत ही सिम्पल है, retrospective cohort, retrospective cohort में आपको retrospective cohort में समय से पीछे जाओगे, बीच में कभी exposure होगा और फिर आज की date में disease हो चुकी है अब combined retrospective, prospective cohort क्या होता है? यह थोड़ा सा अलग है retrospective cohort से, कैसे? हमने क्या किया? Retrospective cohort क्या था, Retrospective cohort था, ये था 2020, जब disease हो चुकी थी, ये था 2012, जब हमने cohort select किया था, ये था 2014, जब exposure हुआ था, ऐसी हमारी study का direction था, थीक है, अब हमारा नई retrospective prospective cohort retrospective prospective cohort में न हम यहां खड़े हैं 2020 यहां पे है तो हम फिर वो ही है हम समय से पीछे गए हमने कोई भी year ले सकते हो हमने वो ही लिया 2012 में एक cohort select किया उसके बाद हम समय से आल गया आते गए आज की date तक आए आज की date में देखा किसको exposure है और किसको exposure नहीं है present में हम बस इतना ही पहुँचे है कितना exposure है कितना exposure नहीं है और फिर हम समय से आगे जा रहे हैं 2030 पे पहुँच गए हम और 2030 में आये तो हमने देखा कि जिसको exposure था उन में से कितनों को disease है कितनों को disease नहीं है और 2020 में जो non exposed थे उन में से 2030 तक कितनों को डिजीज डेवलप होगी, यानि कितने जिमी शेरगिल बनेंगे और कितनों को डिजीज नहीं होगी. Retrospective, Prospective को हाट क्यों? पहली चीज हम समय से पीछे गए, इसलिए Retrospective आगे आए, अभी तक पहुँच गए, यहाँ तक की तो हमारी क्या थी? यहाँ तक, याद है हमने पढ़ा था, इसको कहते हैं retrospective को हाथ prospective क्यों लगा रहे हैं इसमें? क्योंकि आज के बाद हम आगे भी जाएंगे follow up भी होगा, तो follow up हम समय से आगे जा रहे हैं, इसलिए यह prospective इतना part retrospective, इतना part prospective, 2012 से 2020 तक आए, that is retrospective, 2020 से 2030 तक जा रहे हैं, that is prospective इसलिए इसको combined बोलते है, retrospective, prospective को हाथ, समझ गए? बस थोड़ा सा difference है, समझने में यह 2020 है, यह 2030 है, यह 2040 है, क्या हो जाएगा? prospective को हाथ, आज शुरुआत हुई, समय से आगे गए 2030 में exposure हुआ, समय से आगे गए, 2040 में disease हो गई, prospective को हाथ, उसके बाद यह, for example, यहाँ पे हमने देखा, कि भाई, यह 2020 है, यह 2012 है यहाँ से शुरुआत हुई, 2014 में exposure हुआ, और 2020 में disease हो गई, यह क्या हुआ? Retrospective cohort, समय से पीछे गए, और आज की date तक disease हो चुकी है Retrospective prospective cohort क्या है? आज बीच में रहेगा, 2020, तो 2012 से हमने शुरुआत की, आज तक आए, देखा, कितो को exposure है, कितो को exposure नहीं है आज से आगे गए, 2030 तक, उसमें 2030 में देखा, जो exposed थे, उनमें से कितो को disease होई, कितो को नहीं होई, जो non-exposed थे, कितो को ही, कितो को नहीं होई Retrospective prospective cohort, यह मतलब समझ लेना बहुत important होता है वही चीज़ें यहाँ पर लिखे हुई है, example के तोर पर लिखा हुआ है, कि भाई, fetal monitoring करते हैं और neonatal death के हिसाब से इस पर भी आपको example आई हुआ है, infect code brown year, doll study जो थी, at least इनका नाम याद रख लेना वो example है, mixed cohort study का, retrospective cohort study का दूसरा नाम होता है, historical cohort study या non-concurrent cohort study इनके अंदर जो चीज़ें लिखी हैं, वही चीज़ें लिखी हैं, जो मैंने आपको भी समझाया है, ठीक, आगी चलते हैं, कि steps क्या-क्या होती है, steps में होती है, कि selection सबसे पहले तो आप study subjects का selection करोगे, या तो आप general population, वही जो हमने case control में देखा था, या तो आप general population से ले स सकतो special group में, कुछ selected groups हो सकते हैं, या तो आप doctors का cohort ले लो, या teachers का cohort ले लो, या lawyers का cohort ले लो, या फिर ऐसे लोग लो, जो कि पहली से exposed हो रहे हैं, हमको पता है कि इनमें बीमारी हो सकती, industrial workers हो गए, जो coal mines workers हो गए, वो या फिर radiologist होते हैं, क्योंको x-rays वगरा का exposure होता है, त ऐसे data हमने जो case control में लिया था, या तो आप personal interview ले लो, और देखो कि कितना exposure होआ है, या आप उनके records खंगा लो, या आप उनका examination, या test लगा लो, या उनका environmental survey कर लो, और ये देख लो कि कितना exposure होआ है, उसके बाद होता है कि comparison group, इसमें याद रखना कोई control group नहीं होता है, स उसी group के अंदर ही compare कर लिया, simple step है, या फिर external comparison में आपने एक cohort अगर radiologist का ले रहे हो, तो आपने comparison के तौर पे अप्थल वालों का cohort ले लिया, इसको control के तौर पे नहीं लेना, ये सिर्फ एक comparison के तौर पे होता है, और कुछ तो नहीं है जिनको हम देख सकते हो, उसके बाद और कर दिया है, तो भाई तेरे को lung cancer हुआ है कि नहीं, बस इसलिए हम follow up करते जा रहे हैं, फिर वही जो 2 by 2 table हमने बनाई थी, इसमें भी बनाते हैं कि exposure हुआ है और disease हुई है कि नहीं, exposure हुआ मगर disease develop नहीं हुई, exposed नहीं हुए, फिर भी disease develop हो गई, ये हमारे जिमी शेर गि नहीं हुए, disease भी develop नहीं हुए, ये हमारे संजेदा तो हुए, तो ये 2 by 2 table हमने पहले ही बनाई थी, उसके बाद incidence निकालते हैं, incidence अमंग exposed कैसे निकालेंगे, एपन incidence अमंग exposed का मतलब क्या है, incidence of disease अमंग exposed का मतलब है कि total exposed में से कितने प्रतिशत हैं जिनको disease develop हुई, incidence अमं A+, B राख सकते हो, C upon C plus D into 100 इसमें कर ठीक हैं, तो इसके बाद हम देखेंगे कि relative risk क्या होता है, attributable risk क्या होता है और population attributable risk क्या होता है, पहसे अप्से पहले तो तो तीनों के formula देख लिए ना, कि relative risk का formula क्यों होता है, relative risk का formula होता है, कितनी बीमारी exposed में कितनी incidence हमको बीमारी का मिला divided by non-exposed में कितना incidence हमको बीमारी का मिला incidence of disease among exposed divided by incidence of disease among non-exposed बहुत सिंपल से हैं अगर हम अगर हम attributable risk कर देखेंगे तो इसको risk difference भी कहते हैं attributable risk को risk difference भी कहते हैं तो इसमें directly करेंगे exposed upon non-exposed जो यहां पर किया था कि वहां कितना incidence एक्सपोस में divided by कितने incidence of non-exposed नहीं यहां पर हम करेंगे incidence of disease among exposed क्योंकि इसको risk difference कहते हैं इसलिए उपर difference रखेंगे उसमें से minus करेंगे incidence of disease among non-exposed और नीचे हम वहीं रखेंगे जो शुरुआत में रखाता incidence of disease among exposed इसको कहते हैं attributable risk या risk difference इसलिए यहां difference शब्द यूद किया है क्योंकि यहां पर minus हम नहीं किया है population attributable risk वही attributable risk में population डाल दो तो exposed की जगह पर क्या कहेंगे incidence of disease among total population minus वही non-exposed जो होगा incidence of disease among non-exposed divided by जो उपर शुरुआत में था वह यहां रहेगा incidence of disease among total population तो attributable risk और population attributable risk में बस इत्ता सा formula है कि exposed की जगह पर हम total population लेते हैं तो यह formula तीनों की याद रखना यहां पर तो simple है कि incidence of disease among non-exposed attributable risk में incidence of disease among exposed minus incidence of disease among non-exposed divided by incidence of population attributable risk में exposed की जगह पर total population कर देना तो incidence in total population minus incidence of disease among non-exposed upon incidence of disease in total population सब में into इन दोनों में into 100 कर देना अब हम relative risk के बारे में निकालेंगे simple है आपने क्या कर रहे हो यहां पर exposed में कितना incidence था बिमारी का नीचे non-exposed में कितना incidence था बिमारी का तो इसको आप interpret कैसे करते हो अगर वन आता है इसका मतलब क्या है वन कब आएगा वन तभी आएगा ना जब exposed में incidence और non-exposed में incidence इकोल होगा तभी तो यह वन आएगा तो इसका मतलब क्या है interpretation कैसे करोगे कि exposed में disease होने के chances और non-exposed में disease होने के chances एकदम same है क्योंकि relative risk का आपको किता है एक आया है एक आया है याने कि incidence आपको exposed में भी उत्ते ही मिला है non-exposed में भी उत्ते ही मिला है याने की chances बीमारी के होने के exposed में as compared to non-exposed के same है अगर रिप्रोड़क्टर रिलेटर इसका आपका वन आता है तो फॉर एक्जांपल वही हमने देखा था कि smoking और HIV AIDS कोई बहुत जादा correlation है यह नहीं तो रिलेटर इसका मतलब होता है कि कोई association नहीं है जितने exposed में मिल रहे हैं उतने नन-exposed में मिल रहे हैं मतलब की वह जो exposure था और आउटकम उन दोनों के अंदर कोई relation नहीं है जैसे कि यहां smoking और HIV AIDS में as normally तो कोई correlation नहीं होता है अगर हम अगर हमार आंसर एक से ज़्यादा आता है इसका मतलब होता है कि positive association है exposure और outcome में है disease में जैसे कि जो हम देखते आ रहे हैं अभी तक smoking और lung cancer में तो अगर आपका relative risk एक से ज़्यादा आता है तो आप उसका interpretation कैसे लिखोगे आप लिखोगे relative risk of इतना for example दो आया तो two indicates that incidence of disease is मतलब कि या incidence जो था exposed में वो दुगना जादा था exposed में as compared to non exposed तो इसलिए बहुत simple से बाचा में यहां पर मैंने dash बना दिया या blank छोड़ दिया है कि जो भी आपका answer आएगा उसको यहां डाल दो अगर three आता है तो related risk three का मतलब होता है तीन गुरना जादा chances है exposed में बीमारी को होने कि as compared to non exposed simple अगर relative risk एक से कम आता है relative risk एक से कम कब आएगा relative risk एक से कम तब आएगा जब non exposed में जादा बीमारी मिलेगी as compared to exposed तब तो relative risk एक से कम आएगा तो जब ऐसा होता है उसका मतलब होता है कि negative association है मतलब जितना ज्यादा exposure होगा उतनी कम disease होगी वह लिखा हुआ है जैसे कि vitamin A जितना ज्यादा लोगे उतना कम आपको epithelial cancer होगा वह interpretation में वह लिखा है कि chances of disease of development is less among exposed as compared to non exposed कि कि अगर इस चीज़ का जातर यह drugs वगरह में वाक्सिन वगरह में हमको negative association मिलता है कि जिसने जाद अगर vitamin A ज्यादा ली तो epithelial cancer कम होगा वह यह relative risk less than one का मतलब होता है negative association है protective effect ज्यादा होता है for example आपका relative risk एक से कम आया यानि कि अगर 0.25 आया यानि कि जो बचा हुआ 75% reduction आपको मिलेगा जो exposed में 75% कम बीमारी मिलेगी as compared to non exposed में ऐसा interpretation आप लिख सकते हो तो यह बहुत important है जब आपको relative risk को interpret करने को बोला जाता है कि अगर एक आता है तो कोई association नहीं एक से जादा आता है तो positive association है एक से कम आता है तो negative association है इसको कैसे शो करोगे कि अगर exposure बढ़ा होगे तो outcome पर कोई effect नहीं पड़ेगा यहां पर जितना exposure बढ़ा होगे उतना ही आपको outcome भी बढ़ता जाएगा यहां पर क्या होगा exposure जितना बढ़ा होगे outcome उत्ता कम होगा तो यह था आपका relative risk जिसको की बोलते है ए यकाल रहे हैं इंसिदेज में इंसने करूब को बहुत क aqueles झुर्स को क्यों क्यों कि इंकाल रहे हिं कि आप मैं इंसिदेंस आव डिजीज निकला एक सबस Slovene पूसको मैनard कर दिये इंसिदेंसब डिजीज कितना था नौन एक्स में आइझ कर दिया इंस्टॉफट दिजीज अमंग एक्स पोज में तो आपका निकल आएगा एक ट्रिब्रेटिव रिस्क इतना है तो जितना भी आया आपका गडर दो आता है तो आपको गोगे कि इतने गुना अट ट्रिबूट इतना अट्रिबूट किया था एक्सपोजर ने बीमार को होने में इसलिए इसको रिस्क डिफिरेंस कहते हैं इसको हम एक्सेस रिस्क और रिस्क डिफिरेंस भी कहते हैं इस पर आपको प्रिपीजी में कोशन आया हुआ है ठीक है पुब्लिक है प्रोग्रम प्रॉब्लम कितने आपने रिजॉल्व किया है कितनी बीमारी भैली तक कितने responsible थे किसी बीवारी को होने में इस टॉटल population में कितना incidence है disease का डिवाइद बाइट टॉटल population में कितना incidence है डिजीज का वह हैं डिजीज का अब इसका interpretation क्या होगा कि अगर आपने जो risk factor था उसको modify कर दिया होता या eliminate कर दिया होता जैसे smoking को अगर आपने बंद करवा दिया होता तो for example यहां 3 आता है तो 3 गुना chances है reduction मतलब की साल में reduction of incidence के total population में तो यह आपको यही बताता है कि अगर आप risk factor को कितना chances है कि कितने गुना कम कर देगा बीमारी को होने में अगर आप risk factor को हटा देते हो या eliminate कर देते हो तो यह national population policy में important होता है यह आपको MCQ आया भी हुआ है तो interpretation याद रखना कि अगर आप risk factor को modify या eliminate कर देते हो तो इतने गुना chances है कि बीमारी का incidence कम हो जाएगा उस population में that is population attributable risk अब एक जो गलती करते हो ना आप लो वह क्या करते हो जब हमने पूछा कि incidence of disease मैंने बोला कि भई relative risk निकालो relative risk निकालते हो तो उसका मतलब होता है कि incidence of disease among exposed upon incidence of disease among non-exposed यह है तो आप क्या करते हो आप निकाल देते हो कि disease exposed में कितनी थी कितनी disease थी आप A upon C कर देते हो ऐसा हमको नहीं करना है for example मैंने कहा कि 100 लोगों पर मैंने कहा कि 100 लोगों पर मैंने एक study की 100 लोगों में से 60 लोगों में बिमारी मिली 40 में बिमारी नहीं मिली इन 60 लोगों में से 40 लोग ऐसे थे जो सिगरेट पीते थे और 20 लोग ऐसे थे जो सिगरेट नहीं पीते थे फिर भी उनको बिमारी नहीं होई तो टोटल पचास लोग ऐसे थे जो सिगरेट पीते थे और पचास लोग ऐसे थे जो सिगरेट नहीं पीते थे ऐसा आपको कोश्यन आता है तो मैं बोलूँगा भाई relative risk निकालो तो आप कैसे निकालोगे relative risk मैंने बोला तो आप बोलोगे incidence of disease among exposed upon incidence of disease among non exposed तो आप क्या करते हो कि exposed कितने है 40 divided by disease जो non exposed थे हो कितने है 20 तो आप निकाल देते हो 40 upon 20 नहीं ऐसे नहीं निकालना है यह आपको दिया हुआ incidence of disease among exposed के लिए आप यह formula use करोगे कि भाई total exposed थे 50 उसमें से 40 को बिमारी हुई थी तो 40 upon 50 incidence of disease among exposed into 100 करना हो तो कर सकते हो divided by यह क्या है incidence of disease among exposed और incidence of disease among non exposed कैसे निकालोगे total at non exposed में से कितनों को बिमारी हुई यह लिखा हुए among non exposed c upon c plus d तो incidence of disease among non exposed में क्या आएगा total 50 में से 20 लोगों को बिमारी हुई तो 20 upon 50 वह यह c क्या है 20 है और c plus d क्या है 50 है तो into 100 यह actually में relative risk ऐसे निकालते हैं ऐसे नहीं कि आपने 40 को 20 से डिवाइट कर दिया ऐसे नहीं निकालना है आपको incidence of disease among exposed निकालना है divided by incidence of disease among non exposed करना है ऐसे करना है डायरेक्ट नहीं लिख देना है exposed non exposed यही गलतिया numerical में करते हो हम जब numerical की class लेंगे तो इसको भी डिसकस करेंगे वही सारी value यहां भी निकालना है exposed minus non exposed incidence और हाँ total population क्या हो जाएगा total population में incidence of disease in total population मतलब कि आपका total population में कितने बीमार है divided by total कितने study party मैंने कहा था कि 100 में से अगर 60 को बीमारी है तो incidence of disease among total population क्या हो जाएगा 60 divided by 100 into 100 तो ऐसे आप लिखोगे incidence of disease among exposed incidence of disease among non exposed incidence of disease in total population तो यह जब आप numerical करते हो तो यह छोटी-छोटी गलतियां करते हो आप कि आप डाइरेक्ट टू बाइटू टेबल से वैल्यू रखतेते हो नहीं डाइरेक्ट टू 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 टेबल से वैल्यू नहीं रखनी है आपको incidence निकालके उसकी वैल्यू रखनी है जब दो करेंगे तो आपको ओडेर उसके पाद डूंतेजे में कैक है मनेंपिचीन के goal सकते हैं और स्थेदेऑं की शुरुआत की हम आगे गए हमने गाहा है एक्सपोजर भॉँब हैं अगे चैसर भॉअ लंग कैंसर नहीं हुआ आगे गई देखा कि लंग सब्सक्राइब निकाल सकते हैं क्योंकि इतना लंबा समय तक फॉलॉप करते जा रहे हैं करते जा रहे हैं तो हमको नैच्छल स्ट्री डिजीज की पता ही चल जाती है कि किन-किन वजों से बीमारी होती है क्या-क्या चाहिस पचास-पचास साल तक फॉलॉप करते हैं तो कोई अगर रहर कॉस की वज़े से भी बीमारी होती है तो ऐसे चांसे होते हैं कि वे रहर कॉस भी हमको मिल जाए अब यहाँ पर याद रखना यह रहर कॉस है डिजीज नहीं है रहर डिजीज के लिए कौन सा अच्छा थ रहर के लिए अच्छा था केस कंट्रोल स्टडी यहां पर याद रखना रहर डिजीज के लिए यह बिलकुल भी अच्छे नहीं होती है क्यों अच्छी नहीं होती है आपने 2020 से स्टडी की शुरुआत की आपने है 1980 तक अपकी स्टडी चलती रही और अगर आपने कोई रिजीज काम किया ता 60 साल तक काम किया भाई रिजीज तो रिजीज है छो भी सकती हो नहीं भी हो सकती है बहुत कंशा साउसी एक CORम rein मिला तो इसी लिए रे डिजीज के लिए को हार्ट स्टड़ी अच्छी नहीं होती है रे डिजीज के लिए कौन से अच्छी होती है रे डिजीज के लिए केस कंट्रोल स्टड़ी बेस्ट होती है क्यों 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 कि आप जब स्टड़ी के शुरुआत करते हो तभी आपको tv ना आपने यह पॉपोलेशन ली ओर उसमें आपने आपने केसली इसमें और केस्ट अपने कंट्रोल लिएए यह केसल आपके रड़ीज्टीजव वाले हैं आपने शुरुवात में रड़ीजिश को मिल गई आपको कई पंगा courageous की होगी ह Kimberly को साल ड़ां है यह उसको भीन पता हुता तो हुआ तो पर आप तब होता था यहां पर उतना सब्सक्राइभ की चंसेत नहीं है कि कि हम तो समय से आगे जा रहें तो यह जदा तर हम ये बाते करते हैं, Prospective Cohort Study अगर आपको Cohort बोला गए लिए ना तो आपको Prospective Cohort ही नॉर्मली लेके चलना है हाँ, Types अपने बता दिये कि ji Retrospective Cohort क्या होता है Retrospective Cohort क्या होता है Retrospective Cohort Study क्या होती है है कि expensive or time consuming है सालों लग जाते हैं कोहर स्टेडी को खतम होने में 40 साल 50 साल 10 साल और इतने साल तक आप follow करोगे तो expensive भी होगी lost to follow up भी होता है कि भाई हमने ना lung cancer हुआ कि नहीं हुआ हमने 60 साल तक follow up के भाई साथ पतक चला भी वह 20-30 साल के अंदर ही निपड़ गया कोई accident से मर गया कोई दूसरी विमारी से मर गया तो lost to follow up भी होता है कि बीच में कहीं गुंग गया वह बचारा भग गया वह migrate रो गया तो lost to follow up भी हमको cohort में बहुत देखने होता है तो यह सारे advantages and disadvantages of cohort study फिर फ्रेमिंगम हमने पढ़ा था कि प्रॉस्पेक्टिव को थी तो इस पर अलग से आपको short note आता है तो आपको फ्रेमिंगम cohort study बस एक नजर माल लेते हैं क्या होता है वह यह कि भाई cohort study समय से आगे जाते हैं और क्या हुआ था फ्रेमिंगम में हमने की थी 1948 में उसमें हमने क्या निकाला था उसमें हमने relationship निकाला था risk factors or cardiovascular disease risk factor में क्या के लिया था serum cholesterol BP weight or smoking लिया था तो समय से आगे गाय थे और देखा था कि बीमारी हुई कि नहीं age group किता लिया था 30 से 62 साल sample size 5127 था multiple exposure हमने देखे थे और यह हमने advantage में देखा भी था कि multiple effect आप पता लगा सकते हो follow up कब तक किया था आपने हर 2 साल में आपने follow up किया था 20 साल तक उनको follow किया था और हर 2 साल में आप जाके लोगों से मिले थे भहिया है यह बताद हो गई हो तो मजा जाएगा तो यह आप करते थे कि follow up आपने किया यह फांदींग्स राती वही जो पीजीज बड़ी वैसे ईसे आपको कॉर्ली आ हांचेर्ट Выle इस्टि को आज खोई 현ीड करते हों पिप्रइश्पोस देक रैते आश adaptations शे मुल्लैटेश भी एक इंक्रेजिस फैक्टर था कोनिय हाड़ डिजीज का फिजिकल एक्टिविटी ज्यादा करने से कोनिय हाड डिजीज के चांसे स्कम मिले। ये आपको ये जो 20 साल इनने स्टडी की थी उनकी फाइंडिंग्स थी। तो ये सब हमने इतनी माथा पच्ची क्योंकि, क्योंकि Framingham Heart Study पे कभी-कभी theory में भी question आ जाता है, MCQ सिर्फ एक आया है कि Framingham Heart Study किसका example है, तो ये cohort study का example है, तो हमने क्या शुरुआत किती है, हमने पढ़ा था, शुरू से पढ़ा था हमने cohort study, तो cohort study की अगर मैं बात करूँ, तो आपको long question भी आता है, आपको short note भी आता है, और आपके इसके अंदर भी आपको very short note के तौर पे आपको बोल दिया जाता है, अगर मैं बात करूँ वाइवा की, तो वाइवा में आपको ये अलग-अलग नाम क्या है, ये पूछे जाते हैं, और वाइवा में आपको पूछा जाता है, कि इनके मतलब समझाओ, अगर मैं इस स्लाइट की बात करूँ तो आपसे वाइवा में डायरेक्ट बोल दिया जाता है कि भाई समझाओ कि कोहर्ट स्टडी क्या होता है तो यह डायग्राम आपको आना चाहिए MCQs आपको पूछे जाते हैं अलग-अलग PG entrance exam में तो आपको जितने भी underline पार्ट है सभी MCQ आए हुए हैं तो आपको यह भी आया हुए है कि कोहर्ट की शुरुवात में disease नहीं होती है आपको पता होना चाहिए और इनको समझाते आना चाहिए अगर मैं MCQ की बात करूं तो आपको यह पूछा जा चुका है MCQ में कि भाई concurrent cohort study कौन सी होती है तो that is prospective cohort study आपको non-concurrent cohort study का पूछा जा चुका है तो that is retrospective cohort study उसके बाद आपको एक example दिया गया था nurses वाला तो उसमें आपको MCQ आया था कि यह किसका example है that was of retrospective cohort study उसके अलावा steps है तो steps में आपको theory के लिए पता होने चाहिए कि steps क्या और वाईवा में आपसे बोल दिया जाता है कि steps बताओ कौन कौन सी होती है तो आपको steps पता होने चाहिए कि पहले study subject को select करोगे for data of exposure लोगे उसके comparison group देखोगे उसके बाद follow up करोगे उसके बाद analysis करोगे यह आपको वाईवा में तो पूछा ही जाता है theory में तो आपको लिए उसके बाद two by two table आपको कई बार यह याद रखना कि यह आपको numerical के लिए बहुत ज़रूरी है कि यह आप two by two table आपको बनाना आनी चाहिए numerical के लिए बहुत जरूरी है कि practical में epidemiology पर चस्ट पर पंच नंबर को कॉछन आता है because epidemiology में आपको अगर cohort study पर सवाल आया है तो पूछा जा सकता है उसके बाद numerical के लिए आपको यह formulas याद होने चाहिए viva की बात करूँ अगर मैं तो very short note आपको आ सकता है relative risk पे तो आपको relative risk का formula पता होने चाहिए और उसके interpretation पता होने चाहिए viva में आपसे पूछ ले जाता है कि relative risk का formula बताओ और relative risk के various interpretation बताओ तो viva के लिए आपको important है लेकिन numerical के लिए तो यह बहुत ही जादा important है कि आपको formula पता होने चाहिए और interpretation आना ही चाहिए उसके बाद attributable risk को population attributable risk में भी viva और numerical के लिए यह बहुत important है viva numerical दोनों पे आपको question आता है वiva में आपसे formula पूछे जाते है numerical में आपको formula और interpretation करना आना ही चाहिए अगर मैं mcq की बात करूँ तो जितने भी underlined portion है वो सभी mcq आय हुए हैं आपके various pg entrance exam में तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे आपको mcq आया हुआ है relative risk के formula पे भी आया है अगर आपको attributable और population attributable risk की बात करें तो उसके formula पे आपको mcq आया हुआ है risk difference किसको कहते हैं उस पे mcq आया हुआ है absolute risk difference या excessive risk difference किसको कहते हैं उस पर भी आपको mcq आया हुआ है और आपको यह भी आया है कि by contribution of risk factors का पता लगाते हैं या फिर health problem प्रप्लम कितनी है उसके भी आपको मसे क्यों आया हुआ है उसके बाद आपको यह आया हुआ है कि बहुत होता है उसके बाद आपको यह इंटर्बूतिक वह रिस्क अच्छा होता है सकता है कि बाइड़ांटेज बताओ अपने कोहार्ट सब्सक्राइब के यह भी आपको पूछा जा सकता है वाइवा के लिए तो अड़ांटेज इस बहुत इंपोर्टेंट है उसके बाद आपको टो mcq में पूछा गया है कि नेटरल हीश्ट्री अफ डिजीज किससे पता लगाओ गए टीज से रैर कॉस के अच्छी है क्ेंडीय के लिए क्लिए अच्छी है किसी लीए अच्छी नहीं hai क्षट din capture नहीं है इसके लिए case control study अच्छी होती है और expensive कौन सी होती है और time consuming कौन सी होती है तो cohort study होती है तो advantages disadvantages आपको underlined part जितने भी है mcqs आया हुए है तो dry disease अच्छी नहीं है यह पर mcq आया हुए expensive कौन सी होती है time consuming इस पर पर आपको mcq आया हुए है तो इतना आपको पता होना चाहिए तो